श्रीमद् भागवत गीता श्री कृष्ण द्वारा बताई गई बहुमूल्य बातों का एक संग्रह है। भारतीय परंपरा में गीता वही स्थान रखती है जो उपनिषद और धर्म सूत्रों का है। आज यह केवल भारत तक सीमित नहीं रह गई है, बल्कि देश विदेश में भी गीता का पाठ करने वाले लोगों की संख्या बड़ी है। ऐसे में भगवत गीता में निहित कुछ श्लोक आपको जीवन की कठिन से कठिन परिस्थिति से निकलने में सहायता करते हैं। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताए हैं जो उन्हें बेहद प्रिय हैं। कौन है श्री कृष्ण के प्रिय लोग? यो न हृष्यति, न द्वेष्टि, न शोचति, न कांक्षति। शुभाशुभ परित्यागी, भक्तिमान्य, समय प्रिय। अर्थ, भगवान श्री कृष्ण के अनुसार वह व्यक्ति जो कभी भी ज्यादा हर्षित होता है, न किसी से द्वेष करता है, न शोक करता है, न कामना करता है, जो शुभ और अशुभ कर्मों से ऊपर उठ चुका है, ऐसा भक्त श्री कृष्ण को प्रिय होता है। अनपेक्ष शुचिर्दक्ष उदासीनो गतव्यथ सर्वारंभ परित्यागी यो मद्भक्तः समय प्रिय। अर्थ, जो मनुष्य किसी भी प्रकार की इच्छा नहीं करता है, जो शुद्ध मन से भगवान की आराधना में लीन है और जो सभी कर्मों भगवान को अर्पण करता है, ऐसा भक्त भी भगवान श्री कृष्ण को अति प्रिय है। समशत्रौ च मित्रे च तथा मानापमानयोः शीतोष्ण सुख दुःखेषु समसंग विवर्जितः। अर्थ, भगवत गीता में वर्णित इस श्लोक में श्री कृष्ण कहते हैं कि जो मनुष्य शत्रु और मित्र में मान तथा अपमान में समान भाव से स्थित रहता है, जो सर्दी और गर्मी में, सुख तथा दुख आदि द्वंद्वों में भी समान भाव से रखता है और जो बुरी संगति से मुक्त रहता है, वह मेरा प्रिय भक्त है। तुल्य निंदास्तुतिर्मौनी संतुष्टो येन केनचित अनिकेतः स्थिरमतिर्भक्तिमान में प्रियो नर। अर्थ, भगवत गीता में निहित इस श्लोक का अर्थ है कि जिसकी मन सहित सभी इंद्रियां शांत हैं, जो हर प्रकार की परिस्थिति में संतुष्ट रहता है और जिसे अपने घर गृहस्थी में बहुत आसक्ति नहीं होती है, ऐसा स्थिर बुद्धि वाला भक्त भी भगवान श्री कृष्ण को प्रिय है।